नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विपुल पांडे। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ। कृषि कानूनों को लेकर केंद्र सरकार और किसानों में गतिरोध जारी है। किसान जहां अपनी मांगों पर अड़े हुए हैं, तो वहीं सरकार भी साफ कर चुकी है कि कानून किसी भी कीमत पर वापस नहीं होगा। दिल्ली बॉर्डर पर 20 दिनों से आंदोलन कर रहे किसानों और सरकार की इस जंग में आज का दिन अहम है। आज ये फैसला होगा कि किसान बॉर्डर पर टिकेंगे या उन्हें कहीं और भेजा जाएगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट इस पर अपना फैसला सुनाएगा। आपको बता दें कि कृषि कानूनों के विरोध में दिल्ली बॉर्डर पर हो रहे किसानों के आंदोलन को लेकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई है। कोर्ट आज इस मामले पर सुनवाई करेगा। सुप्रीम कोर्ट में किसान आंदोलन से जुड़ी अब तक तीन याचिकाएं दाखिल की गई हैं, जिसमें दिल्ली बॉर्डर से किसानों को हटाने की मांग की गई है, क्योंकि किसानों के इकट्ठा होने से कोरोना का खतरा बढ़ रहा है। साथ ही इमरजेंसी और मेडिकल सर्विस भी बाधित हो रही है, जिसके चलते किसानों को आंदोलन खत्म करने की मांग की गई है। वहीं देश के पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी से मैदानी राज्यों में ठंड बढ़ गई है। जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में कई स्थानों पर पारा शून्य के नीचे चला गया है, जबकि उत्तरी राज्यों में दिसंबर की ठंड ने रंग दिखाना शुरू कर दिया है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले दो तीन दिनों में रात के तापमान में तीन से पांच डिग्री सेल्सियस की गिरावट आ सकती है। साथ ही दिल्ली और पड़ोसी राज्य पंजाब में ठंड का प्रकोप और बढ़ सकता है। तापमान गिरने से अधिकतर इलाकों में कोहरे का असर दिखाई दे रहा है। वहीं सरकार ने कोरोना महामारी के चलते इस बार संसद का शीतकालीन सत्र न करने का ऐलान किया है, जिस पर विपक्ष ने राजनीतिक रोटियां सेकना शुरू कर दिया है। सरकार के सत्र न करने के ऐलान के बाद कांग्रेस ने सरकार को आड़े हाथ लिया और कहा कि सरकार किसानों के मुद्दे पर चर्चा नहीं करना चाहती। साथ ही कांग्रेस ने आरोप लगाते हुए सरकार को संसदीय लोकतंत्र को नष्ट करने का करार दिया है।